हेलो दोस्तो आज की इस वीडियों में हम आर्टिकल ए एन द का यूज कहां पर करती हैं इसके बारे में जानेंगे सांती साथ इसके उपर मैं आपको ट्रिक बताऊंगा जो ट्रिक दोस्तो 100% हर कोश्चन में एपलाई होगा इसके बाद हम पूरा question solve करेंगी चाहे आप 10th board से हो चाहे 12th board का आप इस समय exam देने वाले हो चाहे आप government exam के तयार ही कर रहे हो चाहे आप कोई भी class से हो आर्टिकल दोस्तों आप सब के paper में लगभा पूछा ही जाता है तो आर्टिकल को समझना आपके लिए बहुत important है पांच मास्का दो मास्का यहां से question आते ही है तो चलिए वीडियो को start करती है सबसे पहले हम पढ़ेंगे an का प्रयोग use of an an का जो प्रयोग होगा यह कहां पर किया जाएगा तो आपको इसके लिए बस हिंदी का जो धोनी स्वर है इसको याद रख लेनी है a, e, a, o start form में बोल सकते हो a, e, a, o a, e, a, o इसको बस आपको याद रख लेना है और जहां जहां पर भी इसका उचायन होगा वहां हम an का प्रयोग करेंगे जैसे कि दोस्तों आप यहां पर लिखा है aeroplane aeroplane देख सकते हैं आपर a, r, a, और यहां पर भी a है तो यहां पर खिसका प्रयोग करेंगे an का इसी प्रखा यह लिखा है umbrella, a, r, a तो क्या लगाएंगे हैं पर देख सकते हैं पर a है, तो a, n लगाएंगे जहां जहां a आए जाए e आजाए, a आजाए o आजाए उचारन करने पर वहां वहां हम an का प्रयोग करेंगे, इसी प्रखार आप देख सकते हैं, यहां पर लिखा है sp, तो sp को हम क्या लिखा है, sp, हिंदी में sp, ar है, देख सकते हैं तो ar है, तो क्या लगाएंगे हाँ a, n लगाएंगे इसी प्रखार देख सकते हैं क्या लिखा है, देखो, इसमें h silent है तो o से पढ़ना है, ana Reble क्या लिखा है, ana Reble देखे सकते हैं, आप आ, r है तो क्या लगेगा, यहां पर a, n इसी ही प्रकार लिखा है M A तो M A को क्या पढ़ेंगे A M M A इस प्रकार से हम हिंदी में उच्चारन करेंगे तो A R है तो क्या लगाएंगे हाँ पर A N इसी प्रकार देख सकते हैं क्या लिखा है H यहाँ पर silent है O से पढ़ेंगे Anist Anist तो A R है देख सकते हैं तो क्या लगाएंगे An उसी प्रकार यहाँ पर ocin क्या पढ़ेंगे इसको ocin तो O R है देख सकते हैं इसके उपर कोई भी मातरा हो A R है तो क्या लगाएंगे हम लोग यहाँ पर An इसी प्रकार देख सकते आंसर फिर से R है तो क्या लगाएंगे? AN इंग पॉर्ट E, R, E तो क्या लगाएंगे? AN चार आपको याद रहाएंगे? A, E A, E A, O यह धोनी जब भी आये तो AN लगा ही देना A, E, A, O देख सकते L, L, B तो क्या से पढ़ेंगे इसको L, L, B इस प्रकार से हम उच्चारान करेंगे ना L, L, B तो L आ रहा है A, R है A देख सकते A तो क्या लगाएंगे हैंगे? AN इसी प्रकार आवर H साइलेंट है O से पढ़ना है आवर क्या प्रकार आवर? देख सकते A, R है A तो क्या लगाएंगे हैंगे? तो इस प्रकार का AN के एकदम सिंपल से यूज है बस आपको चार उच्चारान याद रख लेने है A, E, A, O A, E, A, O जहाँ पर भी आए वहाँ AN का प्रियोग हम करेंगे आप तो A बोले थे लेकिन हाँ पर A, R है तो इसको मत देखो सिप A को देखो इसी प्रकार देख सकते इंक पॉर्ट E, R है तो किसका प्रियोग करेंगे? AN का O, SIN आप बोलोगे? आप तो बोले थे A आएगा तो AN लगाना यहाँ पर O, SIN हो रहा है तो कुछ मत देखो A को देखो मांतरा को मत देखो A आ रहे न A तो क्या लगेगा? AN लगेगा मांतरा को आपको ध्यान नहीं देना है बस देखना सुरुवात में A, E, A, O यह आ रहा है किने? यह देखो तो ही वहाँ पर AN लगा होगा देख लेना अब हम सीखेंगे Use of A A आर्टीकल का प्रेव कहां पर करेंगी? तो जहां पर A, E, A, O ना आए वहाँ पर हम क्या लगेंगे? A A, E, A, O यह आ जाएगा तो AN लगेंगे और A, E, A, O उच्चारान में नहीं आएगा तो किसका प्रेव करेंगे? A का देख सकते हैं क्या है बॉई? बॉई तो क्या है अ बॉई? गर्ल अ, E, A, O नहीं आ रहे हैं तो क्या लगा है? A गर्ल अ कार अ मैन अ टाइगर अ लॉयन इसको क्या पढ़ेंगे? यूरोपियन A, E, A, O आ रहे है कि देख सकते हैं देख सकते हैं यू आ रहे है अ, E, A, O नहीं आ रहे हैं तो क्या लगा हैंगे? A लगाएंगे याद रखना A इंगलीस में कई लोग वावल्स को रट लेते हैं अ, E, I, O, U तो यहाँ पर U, R है यह समझ के यहाँ पर A, N का प्रयोग कर देती हैं लेकिन ऐसा गलत है आपको चारन करना है A, E, A, O सिर्फ इतना आएगा तो ही आपको A, N का प्रयोग करना है इसके अलावा को भी धोनी निकले वहाँ पर आपको A का प्रयोग करेंगे जैसे यूरोपियन तो A, Uniform U, U तो U आ रहे है यू तो A, E, A, O में तो U सामिल नहीं है तो क्या लगगा A Uniform Useful One One, देख से थे हैं वा A, E, A, O A, E, A, O सामिल है कि हाँ पर देख नहीं है वा, रहुआ तो आले A, One तो इस प्रकार से A का प्रयोग कहाँ पर करेंगे जहाँ पर धोनी का उच्चारण A, E, A, O नहीं आए वहाँ पर A का प्रयोग करेंगे और A का प्रयोग और A, N का प्रयोग कहाँ पर नहीं करेंगे ये बता देता हूँ जो भी हमारा plural होगा जिसको हम count नहीं कर सकते वहाँ पर a और an का प्रयोग नहीं करेंगी जैसे milk को हम count नहीं कर सकते water को भी हम count नहीं कर सकते butter, oil इसको हम count नहीं कर सकते इसलिए यहाँ पर a और an का प्रयोग नहीं होगा यहाँ पर the का प्रयोग होगा दा करते हैं दा का प्रयोक कहा पर आपको करना है जब संपुन जाती का बात करें तो दा का प्रयोक करेंगे जैसि कि काई काउ बोलने से पूरा गाय जाती का बोध हो रहा है अब गाय काई कैसे भी हो गाय गाय छोटा बच्च हो गाय का या फिर बड़ा हो या फिर गाय का रंग कैसा भी हो काला हो गोरा हो वाइट हो गाय का रंग कैसा भी हो cow बोलने से पूरा गाय की प्रजाती का यहाँ पर बोध हो रहा है इसलिए यहाँ पर दा का प्रयोख करेंगे जब संपुर्ण जाती का बोध होगा एक नाम लेने से पूरी जाती आ जाएगा उसमें दा का प्रयोख करेंगे जैसे dog, कुत्ता बोलने से सारे कुत्तिया गए, चाहे कोई भी dog हो dog के बहुत सारे types होती है तेकि dog बोलने सारे कुत्ता सामिल हो गया इसलिए यहां पर किसका प्रयोग करेंगे दा का, इसी परकर man man बोलने से पूरा आदमी जाती का बोध हो रहा है पूरा गुरूप का, तो क्या लिखेंगे दा, सेकंड है मुख्य धर्म धर्म और धार्मी किताब धर्म आजाए और धार्मी किताब उनके आगे भी हम दा का प्रयोग करेंगे जैसे कि हिंदू धर्म है तो दा हिंदू, इसलाम भी धर्म है तो इसके सामने दा का प्रयोग करेंगे क्रिस्चन भी धर्म है तो इसके सामने किसका प्रयोग करेंगे दा का और जो भी हमारा धार्मी किताब है जैसे ही कुरान है तो कुरान धार्मी किताब है दा का प्रयोग करेंगे वेद, वेद भी धार्मी किताब है तो दा का प्रयोग करेंगे Bible, Jesus यह सब धार्मिक किताब है तो दा का प्रयोग करेंगे इसी प्रकार रामायान, गीता, क्रिश्णा रामायान, गीता भी क्या धार्मिक किताब है इसलिए दा का प्रयोग करेंगे इसी प्रकार तिसरा है हमारा किसी विशेश उपाधी या राश्टीता के पहले हम दा का प्रयोग करेंगे यदि किसी को विशेश उपाधी मिला है या राश्टीता आ रहा है तो वहाँ पर दा का प्रयोग करेंगे जैसे कि मोहंदास करमचंद गांधी, M.K. गांधी is the, father of nation गांधी जी को हम क्या बोल रहे है राश्टी पिता, nation of father गांधी जी को हम राश्टी पिता बोल रहे है तो गांधी जी को हम विशेश उपाधी, उपाधी का नाम है नेशन of father गांधी जी को हम राश्टी पिता, एक उपाधी से संबोधित कर रहे है है इसले किस का प्रेण करेंगे कर यह के बे क्या करेंगे इंडिया का सेक्स्पीयर या का 한वज़् को एक विसेस उपाधी देर यह क्या है इंडिया का राश्टीता इंडियांस, अमेरिका का अमेरिकंस, चाइना का चैनिस, तो राश्टीता एकना नेशनलिटी, तो दा का प्रयोग हम को करना है, इसी प्रकार, जिसको गिन नहीं सकते, अभी बताया था, जिसको हम काउंट नहीं कर सकते, वहाँ पर हम ए, N का प्रयोग नहीं करेंगे वहाँ पर हम किसका प्रयोग करेंगे The का Milk को गिन नहीं सकते तो The Milk, The Water, The Wild उसी प्रकार छटवा नमबर पर आती है जो भी हमारा प्लानेट होगा स्टार होगा वहाँ पर हम The का प्रयोग करेंगे जैसकि Moon Moon क्या है हमारा एक स्टार है तो The Moon इसी प्रकार सन सन भी स्टार है तो The Sun अर्थ हमारा क्या प्लानेट है तो The Earth, स्टार तो स्टार हो और प्लानेट हो उसके सामने हम दा का प्रयोग करेंगे उसके बाद Direction यानि कि दिशाओ के साथ भी हम दा का प्रियोप करेंगे जैसे कि East, West, North, South इसके आगे हम दा लगाएंगे जैसकि कुछ एक्जामपल लिया हूँ East, इस्ट डारेक्शन है तो दा East, वेस्ट भी डारेक्शन है तो दा वेस्ट, North भी डारेक्शन दा North, दा South आठवा, बड़ा बड़ा जो भवन होगा, बड़े बड़े जो भवन होंगे, वहाँ पर भी हम दा का प्रियोप करेंगे, जैसकि लाल किला, Red Fort, लाल किला बड़ा सा इमारा थ, बड़ा सा भवन है तो क्या लाएंगे, दा Red Fort इस पर ताज महल है, ताज महल गंगा भी न दी है तो क्या लगाएंगे द गंगा सतलज तो क्या लगाएंगे द सतलज दस्वा जो पहाड़ है उसके सामने भी हम द का प्रयोग करेंगे जैसे हिमाल्या तो क्या लिखेंगे द हिमाल्या सी वालीक द सी वालीक तो ये था पूरा द का प्रयोग इसी प्रकार दा का जो प्रेयोगा एक दोटो question में आ जाएका तो वहाँ पर आपको मैं बता दूँगा, कुछ खास चीज रहेगा question में, तो चलिए अब हम A, N और दा, इसके उपर अब हम question करते हैं, और देख पाते हैं कि आप कितना यहां से tick कर पाते हो, तो पहला question हमारा, तो C is a college student, देखो A, E, A, O, यदि यह आये उच्चारन करने पर तो A, N लगाएंगे, इसके अलावा कोई दूसरा आ जाए, तो A लगाएंगे, और दा का प्रेयोग तो आपको बता ही दिया हूँ, दूसरा, this is cow, मैं अभी बताया था, cow क्या है, जिससे संपुन जाती का बोध हो, वहाँ क्या लगाएंगे हम दा, तो cow बोलने से सारे गाय का बोध हो रहा है, तो क्या लगाएंगे दा, तीसरा, he gave me, देखो, आपको जब भी आर्टिकल दिया रहेगा, तो जो feeling the blank होगा, उसके इधार का उच्चारन कने, इधार का कुछ भी नहीं देखना है, आपको सिर्फ इधार का देखना है, यह first वाला word, वन आ रहे है, क्या रहे है, he gave me one, hundred रुपी नोड, वा रहे है, वा, तो क्या लगेंगे, one, हम पढ़े हैं वहाँ पर एक प्रेव होगा, C is European girl, कौन से girl, European, you are a you, तो A, E, O, A, E, O नहीं आ रहे है, तो क्या लगेगा, A लगेगा, Mr. Kiso is, M, L, A, इसको क्या लगेंगे, M, L, A, देख सकते हैं, A आ रहे है, A, E, O, A आ रहे है, तो क्या लगाएंगे, A, N, Mohan is, देख सकते हैं, यह थोड़ा 6 नंबर का अलग है, आपको याद रख लेने है, Board Exam में पूछा गया था, Mohan is, filling the blank, only, son of Mr. Verma, Mohan जो है, Mr. Verma का एक लौता son है, मतलब Mohan जो है Mr. Verma का क्या है, एक बेटा है, तो यह एकदम fix है, एकदम sad है, true है, तो क्या लगाएंगे हाँ पर दा का प्रियोग करेंगे, बस यह वाद रखना, जब भी, यहाँ पर जब भी किसी का नाम दिया होगा, और सन दिया होगा, यहाँ पर उसके पीता जी का नाम दिया होगा, तो क्या लगाएंगे दा, Mohan is the only son of Mr. Verma, नाम चेंज हो जाएगा, लेकिन ऐसी question में है का दा ल The Ganga is Holy River, मतलब Ganga जो है Holy यानि की होता है पवित्र, गंद्रा Ganga जो है पवित्र नदी है, पवित्र रिवर है, तो इसके सामने किसका प्रियोग करेंगे है, एका, दा का प्रियोग नहीं करेंगे, देखो कई लोग क्या सोते Ganga आ गया, तो यहाँ दा का प्रियोग करेंगे, Holy आया, तो A का प्रियोग करेंगे, हमेशा याद रखना, Holy आया, तो किसका प्रियोग करेंगे, A का प्रियोग करेंगे, उसी प्रवर 9th नंबर है, Mr. George is Union Leader, Mr. George is the Union Leader, तेको Union मतलब संग, एक समु की बात होई और जब समु की बात होती है, तो एक जाती आ जाता है, समु जुन्ड न मिस्टर जॉर्ज का है यूनियान का लीडर है एक संग का नेता है तो क्या लिखेंगे दा हमेशा याद रखना यूनियान जब भी आए न तो क्वेश्टन पढ़ लेना दा लगाना है आपको क्या पढ़ेंगे इसको अनरेबल तो आर है किसका प्रेप करेंगे ए न का सीता मेट वन आइडमेंड अन दा वे वन आर है वा तो क्या लगाएंगे ए दर ट्रेन इस खली स्थान आवर लेट एच साइलेंट है आवर आर है तो अन आई हैव फिल इन दा ब्लेंग वाच आई हैव अवाच पिर यहां पर दा काउ is useful animal अब यहां पर मास होना काउ आ रहा है तो दा लगा दिया अशा नहीं काउ के सामने आरेडी दा लगा है यह भूलना मत दा काउ is useful animal सोला नंबर I see a girl on fill in the blank road I see a girl on the road याद रख लेना है इसको I see a girl on the road खाली fill in the blank boy is going to school तो boy आ रहा है boy से boy जाती का पूरा पूरा बोध हो रहा है तो क्या लिखें कि the boy boy से पूरी जाती का बोध है पूरे boy जाती का the sunrise in the east क्या लगे east क्या है direction direction के सामने हम क्या लगाएंगे the इसी प्रकार देख सकती है C is fill in the blank अगली girl comment box पर इसका answer आप comment किजिए बिश्वा Sanskrit is difficult language जब भी किसी language की बात होगी तो दा लाएंगे यहाँ पर थोड़ा अलग टाइप का पूछा गया संस्रीत क्या है difficult language संस्रीत क्या है कठीन भासा ऐसा कहा गया है कठीन भासा है तो क्या लगाएंगे the Sanskrit के जगा subject change करके Hindi देख सथ हिंदी is difficult language तो दा लगाएंगे English is difficult language तो दा लगाएंगे He is fill in the blank best boy in our class जब भी best आ है उसके सांद में क्या लगाना पुद्दा देखो यहां पर क्या बुरा है कि वह एक class का best लड़का है बुरा मतलब एक class उसको best बता रहे हैं एक पुरा group में एक को best बता रहे हैं तो क्या लगाएंगे the लगाएंगे C lives in apartment R apartment तो क्या लगाएंगे we saw a movie last Sunday honesty is best आया गाथ क्या लगाएंगे देख सकते best आया तो दा लगाएं तो क्या लगाएंगे honesty is the best policy तो यह था कुछ important question जो पूछे गया थे तो board exam के लिए सारे question बहुत important है 10th board 12th board में question आया थे 3 साल का question में लिया था पूरा trick जो था हमेशा apply होगा आप board की बात करें चाहिए कोई भी competition exam की बात करें जो an का प्रेयोग है a e a o जो a e a o बहुत important है हमेशा यह कारगार सिद्ध होगा आप कहीं पर भी apply किजिए कभी भी आप a e i o u यह vowel से आप कभी भी article बनाईए मत नहीं थमेशा आपका गलत होगा आप धोनी का उचारान कीजिए a e a o अगर यह आ जाए तो an लगाना यह ना आए तो a लगाना अब आखी जगह आपको दा लगाना है अब कुछ जगह था जो आपको मैं बताया था दा कैसे और कहा लगाना है जैसे बेश्ट आया तो आपको वहाँ पर दा का प्योग करना है और एक पीता का एक बेटा था यह भी एक दन प्रूब आथ था तो दा लगाना थे यह सब याद रखना है union आ गया तो दा लगाना है क्योंकि union एक पूरा स्तंस को बता रहे एक जाती टाइप को बता रहे तो जो जाती को बोड कराएगा वहाँ दा लगाएंगे तो इस टाइप को आपको याद रख लेने है और बोड इक्जाम में यहाँ से एक मार्स दो मार्स के आते ही है तो इस वीडियो में इतना ही और कोई doubt होगा तो comment box पर आप comment कर सकती है